हेलो स्टूडेंट्स, इस लेक्चर में हम Plama Membrane अर्थात प्लाज्मा झिल्ली के बारे में अध्ययन करेंगे। हम जानते हैं कि कोशिका के चारों ओर एक सजीव झिल्ली पाई जाती है, जिसको प्रोटोप्लाज्म का ही पार्ट माना जाता है। ये जो मेम्ब्रेन होती है, सजीव मेम्ब्रेन, ये सेल को, कोशिका को उसके एक्सटर्नल एनवायरनमेंट अर्थात बाह्य वातावरण से पृथक करती है और कोशिका में प्रवेश करने वाले या बाहर निकलने वाले पदार्थों पर भी ये नियंत्रण रखती है। इसी मेम्ब्रेन को Plama Membrane कहा जाता है। नेगेली एंड क्रेमर नामक वैज्ञानिकों ने 1855 में इसे ही सेल मेम्ब्रेन या कोशिका कला नाम दिया। उसके बाद 1931 में सेफ्रिस एंड प्लो ने कोशिका कला या सेल मेम्ब्रेन को Plama Membrane, जीवद्रव्य कला या प्लाज्मा कला नाम दिया। प्लाज्मा कला को डिटेल में समझने से पहले हम इनके विभिन्न मॉडल्स का, मॉडल्स की बात करते हैं, जो कि विभिन्न समयों में विभिन्न वैज्ञानिकों ने इन मॉडल्स के बारे में बताया था। सबसे पहले हम बात करते हैं ओवरटन मॉडल की। ओवरटन नामक वैज्ञानिक ने 1899 में ये मॉडल दिया। इनके अनुसार Plama Membrane लिपिड्स की बनी होती है। लिपिड्स की इसलिए बनी है क्योंकि उन्होंने ऑब्जर्व किया कि जो पदार्थ वसा में घुलनशील होते हैं, फैट सोल्यूबल होते हैं, वे Plama Membrane में आसानी से प्रवेश कर जाते हैं, जबकि दूसरे पदार्थ आसानी से प्रवेश नहीं कर पाते। इसके आधार पर उन्होंने निष्कर्ष निकाला कि Plama Membrane लिपिड की बनी होती है। उसके बाद गोटर एंड ग्रेंडल ने 1926 में bimolecular lipid layer model दिया और उनका ये जो मॉडल था आरबीसी अर्थात लाल रक्त कणिकाओं पर उनका जो ऑब्जर्वेशन थे, स्टडी थी, उनका आधार पर उन्होंने ये मॉडल बनाया। इनके अनुसार Plama Membrane वसा अणुओं की दो लेयर या दो परतों की बनी होती है। एक परत के अणुओं के पोलर ग्रुप यानी जल विलय समूह बाहर प्लाज्मा की ओर होती है तथा दूसरी लेयर के फैट मॉलिक्यूल के पोलर एंड साइटोप्लाज्म की ओर होते हैं। पोलर एंड्स बाहर की ओर होते हैं और दोनों लेयर के जो हाइड्रोफोबिक एंड होते हैं जल विरोधी एंड वो एक दूसरे के सामने की ओर स्थित होते हैं। तो इनके मॉडल के अनुसार ये Plama Membrane वो दो लिपिड के लिपिड के दो लेयर से बनी होती है। उसके बाद डाउसन और डेनियली, इन्होंने भी 1935 में एक मॉडल दिया जिसको उन्होंने सैंडविच मॉडल नाम दिया। इनके अनुसार Plama Membrane प्रोटीन के दो स्तरों के बीच में फॉस्फोलिपिड के द्विआणविक स्तर यानी बायोमोलिकुलर लेयर के रूप में होती है। 1950 तक इस मॉडल के कई जो मॉडिफाइड मॉडल है वो अलग-अलग वैज्ञानिकों द्वारा प्रस्तुत किए गए। प्रोटीन के एक अणु से लिपिड के लगभग पिचहत्तर से नब्बे अणु संबंधित होते हैं। तो इस मॉडल के अनुसार दो लेयर्स प्रोटीन की होती है और प्रोटीन के बीच में सैंडविच के समान एक लिपिड की बायोमोलिकुलर लेयर पाई जाती है। उसके बाद रॉबर्टसन ने यूनिट मेम्ब्रेन मॉडल दिया 1959 में। रॉबर्टसन ने इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप अध्ययन के आधार पर Plama Membrane का त्रिस्तरीय मॉडल दिया, ट्राइलेमिनर मॉडल दिया। उन्होंने ऑस्मियम टेट्राऑक्साइड में के स्तरीकरण पर दो पैरेलल गहरी स्तरों के मध्य हल्के रंग की एक लेयर देखी और ये ट्राई लेयर मॉडल अन्य कोशिकाओं की झिल्लियों पर या कोशिकाओं के अन्य मेम्ब्रेन पर भी लागू होता है। इनके अनुसार जो Plama Membrane है उसमें दो लेयर प्रोटीन्स की होती है और बीच में एक लिपिड की लेयर होती है। इनके बाद में सिंगर एंड निकोलसन ने भी एक मॉडल दिया जिसको फ्लूइड मोज़ेक मॉडल नाम दिया जाता है और ये मॉडल उन्होंने 1972 में दिया। वर्तमान में ये जो मॉडल है सिंगर एंड निकोलसन द्वारा दिया गया फ्लूइड मोज़ेक मॉडल, वह सर्वाधिक मान्य है, इसको ही ज़्यादातर माना जाता है। इनके मॉडल के अनुसार लिपिड की जो बाइलेयर होती है, जो आणविक परत होती है, उनमें जो अणु होते हैं लिपिड के, वह अर्धतरल अवस्था में होते हैं और अर्धतरल अवस्था में होने के साथ ही ये जो इंटीग्रल प्रोटीन होते हैं, जिनको समाकल प्रोटीन कहते हैं, उनके साथ मोज़ेक रूप में अरेंज होते हैं, व्यवस्थित होते हैं।
इनके अलावा पेरिफेरल प्रोटीन जो होते हैं वो लिपिड बाइलेयर के सतह पर होते हैं। लिपिड और इंटीग्रल प्रोटीन द्विपरत के भीतर ट्रांसलोकेशनल मूवमेंट कर सकते हैं, इनका मूवमेंट हो सकता है, इसलिए इसको फ्लूइड मोज़ेक मॉडल बोलते हैं। इनमें क्या कि ये जो प्रोटीन होते हैं और लिपिड भी इनमें मूवमेंट हो सकता है मेम्ब्रेन में। वसा अम्ल की जो हाइड्रोकार्बन चेन में डबल बॉन्ड की संख्या होती है वो बढ़ने पर लिपिड की लिक्विडिटी या तरलता बढ़ जाती है। Plama Membrane की बाहरी सतह पर प्रोटीन व लिपिड पर कार्बोहाइड्रेट चेन या ग्लाइकोप्रोटीन व ग्लाइकोलिपिड के रूप में होती है। तो इस प्रकार ये क्या है कि इम्पोर्टेंट मॉडल्स अलग-अलग टाइम पर अलग-अलग वैज्ञानिकों ने दिए, जिसके आधार पर धीरे-धीरे Plama Membrane की संरचना को समझने में मदद मिली। अब हम इसके स्ट्रक्चर की बात करें तो इसकी जो मोटाई होती है, थिकनेस, वो होती है लगभग 75 से 105 एंगस्ट्रॉम और सामान्यतः ये एवरेज 75 एंगस्ट्रॉम की इसकी मोटाई में ये पाई जाती है। अलग-अलग सेल्स में या अलग-अलग स्थान पर इसकी मोटाई में थोड़ा सा वेरिएशन हो सकता है। इसकी अल्ट्रा स्ट्रक्चर की बात करें तो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में, जैसा कि फ्लूइड मोज़ेक मॉडल में हमने देखा कि तीन स्तर पाए जाते हैं। ये जो तीन स्तर होते हैं उनमें से 20 एंगस्ट्रॉम का मोटा बाह्य डेंस स्तर होता है जो प्रोटीन का बना होता है। उसके बाद बीच में 35 एंगस्ट्रॉम का चौड़ा स्तर होता है जो कि फॉस्फोलिपिड के दो स्तरों बाईमोलिकुलर लेयर से बना होता है। उसके बाद 20 एंगस्ट्रॉम का चौड़ा भीतरी स्तर एक और होता है जो कि प्रोटीन का बना होता है। तो ये ट्राइलेमिलर स्ट्रक्चर के रूप में पाई जाती है। अब इसके रासायनिक संगठन या केमिकल कंपोजिशन की हम बात करें तो Plama Membrane प्रोटीन, लिपिड और कार्बोहाइड्रेट के तीन प्रकार के मॉलिक्यूल से मेनली बनी होती है और अलग-अलग सेल्स में और सेल्स में भी अलग-अलग मेम्ब्रेन्स में जो प्रोटीन, लिपिड और कार्बोहाइड्रेट का रेशियो होता है, अनुपात, वो अलग-अलग हो सकता है।
सबसे पहले हम बात करें लिपिड की, तो लिपिड मेनली कोलेस्ट्रॉल, ग्लाइकोलिपिड और फॉस्फोलिपिड इन रूपों में Plama Membrane में पाया जाता है। फॉस्फोलिपिड की हम बात करें तो फॉस्फोलिपिड में मेनली फॉस्फेटाइडिल कोलिन, फॉस्फेटाइडिल इथेनोलामीन और स्फिंगोमाइलिन ये मेन फॉस्फोलिपिड्स हैं जो कि Plama Membrane या सेल मेम्ब्रेन का कंपोनेंट होते हैं। फॉस्फोलिपिड जो होते हैं इनके जो मॉलिक्यूल होते हैं वो उभय संवेदी होते हैं, अर्थात एम्फीपैथिक होते हैं। और क्योंकि इनका जो प्रत्येक मॉलिक्यूल होता है वो दो भागों का मिलकर बना होता है। ये दो भाग कौन कौन से हैं कि एक तो हाइड्रोफोबिक या पोलर एंड, जिसको जल स्नेही या ध्रुवीय सिरा बोलते हैं, और दूसरा है हाइड्रोफोबिक और नॉन पोलर एंड, जिसको जल विरागी या अध्रुवीय सिरा बोलते हैं। हम हाइड्रोफोबिक या पोलर एंड की बात करें तो ये जो सिरा होता है इन लिपिड के मॉलिक्यूल का, ये कोलिन फॉस्फेट का बना होता है और ये हेड पार्ट होता है, उसका जो सिर वाला पार्ट होता है वो होता है। और ये प्रोटीन का जो लेयर होता है Plama Membrane में दोनों तरफ, एक बाहर की ओर एक भीतर की ओर, तो प्रत्येक जो लेयर होती है लिपिड की उसका जो हेड वाला पोर्शन होता है मॉलिक्यूल का वो प्रोटीन के स्तर की ओर होता है। जो बाहर की लेयर है उसका जो हेड है वो बाहर की जो प्रोटीन किस तरह उसकी ओर होगा, जो भीतर की ओर है उसका जो भीतर की ओर प्रोटीन है उसकी ओर उसका सिर होगा। दूसरा है हाइड्रोफोबिक या नॉन पोलर एंड, तो वसा अम्लों के दो अणुओं का बना होता है जिनके जो कार्बोक्सिल या C double O H glycerol से जुड़े तथा ग्लिसरॉल हेड के फॉस्फेट से जुड़ा होता है। ये वसा अम्ल जो होते हैं इनकी चेन होती है, तो ये दो वसा अम्लों से ये वाला एंड, ये सिरा बनता है। ये इनका टेल भाग बनाते हैं तथा दोनों जो लिपिड लेयर्स है उनके दोनों के जो टेल एंड है वो एक दूसरे के सम्मुख होते हैं। हेड के जो सिरे होते हैं हाइड्रोफिलिक जो होते हैं वो बाहर की ओर होते हैं और भीतर की ओर दोनों के सिरे होते हैं, जो हम आगे डायग्राम में देखेंगे।
फॉस्फोलिपिड दो प्रकार के होते हैं, एक तो न्यूट्रल फॉस्फोलिपिड और एसिडिक फॉस्फोलिपिड। हम कार्य की बात करें लिपिड की, तो लिपिड जो Plama Membrane का जो मेन स्ट्रक्चर है वो बनाते हैं और आयनों व ध्रुवीय अणुओं के लिए ये परमेबिलिटी बैरियर का कार्य करते हैं। आयनों और ध्रुवीय अणुओं को ये Plama Membrane के आर पार नहीं आने देते। उसके बाद जो दूसरा कंपोनेंट है Plama Membrane का वो है प्रोटीन। प्रोटीन जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, तो पेरिफेरल या एक्सट्रिंसिक प्रोटीन जो बाह्य प्रोटीन होते हैं और दूसरे आंतरिक या समाकल प्रोटीन जिनको इंट्रिंसिक या इन, इंटीग्रल प्रोटीन्स कहा जाता है। बाह्य प्रोटीन या पेरिफेरल एक्सट्रिंसिक प्रोटीन की हम बात करें तो फॉस्फोलिपिड अणुओं के ध्रुवीय भाग से संबंधित होते हैं। हमने अभी देखा कि जो मॉलिक्यूल होते हैं लिपिड के, उनका एक एंड तो होता है जिसको हेड बोलते हैं और दूसरा टेल। तो हेड वाला जो होता है जो हाइड्रोफिलिक, उससे ये संबंधित होते हैं बाह्य प्रोटीन। ये जल में घुलनशील और प्रोटीज एंजाइम होता है उसके द्वारा आसानी से पृथक किए जाते हैं। प्रोटीज जो प्रोटीन का हाइड्रोलिसिस जल अपघटन करने वाले एंजाइम होते हैं और उन एंजाइम्स के द्वारा Plama Membrane का ये पेरिफेरल प्रोटीन है उनको आसानी से पृथक किया जा सकता है। Plama Membrane के साइटोप्लाज्मिक फेज की ओर ये जो प्रोटीन होते हैं वो अधिक होते हैं। साइटोप्लाज्मिक फेस वो होता है, दो फेस होते हैं Plama Membrane के, एक तो बाहर की ओर कोशिका के बाहर की ओर और दूसरा जो कोशिका द्रव्य की ओर। तो वो जो कोशिका द्रव्य की ओर वाला हिस्सा है वहाँ पे पेरिफेरल या एक्सट्रिंसिक प्रोटीन अधिक होते हैं। दूसरा प्रकार जो है आंतरिक या समाकल प्रोटीन, तो ये इनके पोलर एंड लिपिड बाइलेयर के बाहर और नॉन पोलर एंड भीतर की ओर होते हैं। इनका होता क्या है कि कुछ भाग तो लिपिड बाइलेयर के बीच में होता है, उसमें उसमें धंसा रहता है और कुछ बाहर निकला रहता है। तो बीच में जो धंसा रहता है वो नॉन पोलर या अध्रुवीय भाग होता है और जो बाहर निकला रहता है लिपिड की जो लेयर्स हैं दो, उनसे बाहर निकला रहता है, वो उनके पोलर एंड होते हैं। ये जल में अघुलनशील होते हैं और उनको पृथक करना थोड़ा कठिन होता है कंपेरेटिवली पेरिफेरल प्रोटीन के, जो कि बाहर स्थित होते हैं। इनके पोलर एंड से ओलिगोसेकेराइड श्रृंखलाएं अटैच होती है।
मेम्ब्रेन के भीतर नॉन पोलर एमिनो एसिड्स पाए जाते हैं, क्योंकि प्रोटीन्स के एमिनो एसिड से मिलकर बने होते हैं। तो जो बीच वाला जो पोर्शन होता है, जो लिपिड्स के बीच में होता है, तो वो जो पार्ट होता है प्रोटीन का, वह अध्रुवीय एमिनो एसिड से मिलकर बने होते हैं। और जबकि जो बाहरी की ओर जो हिस्सा होता है प्रोटीन्स का, वो पोलर एमिनो एसिड से मिलकर बने होते हैं ध्रुव से, इसलिए वो हाइड्रोफिलिक होते हैं, जलरागी होते हैं। इनका जो कार्य की हम बात करें प्रोटीन्स की, तो ये पदार्थों का ट्रांसपोर्टेशन का कार्य करते हैं, एंजाइम्स के रूप में भी कार्य करते हैं, सेल सरफेस रिसेप्टर के रूप में कार्य करते हैं, आइडेंटिटी मार्कर के रूप में, और साइटोस्केलेटन के अटैचमेंट के रूप में भी ये कार्य करते हैं। प्रोटीन्स के बाद जो तीसरा भाग है वो है कंपोनेंट है, वो है कार्बोहाइड्रेट्स। कार्बोहाइड्रेट ग्लाइकोप्रोटीन व ग्लाइकोलिपिड के रूप में पाए जाते हैं। ग्लाइकोप्रोटीन जो कि प्रोटीन से अटैच होते हैं और ग्लाइकोलिपिड जो लिपिड से अटैच होते हैं। Plama Membrane के केवल जो बाह्य तल होता है उसी पर ही कार्बोहाइड्रेट अटैच होते हैं, भीतर की ओर नहीं होते हैं। इनका जो कार्य है वह सेल सेल रिकॉग्निशन में महत्वपूर्ण होते हैं, जिससे एक सेल दूसरी सेल को आइडेंटिफाई करती है। ऑर्गन और टिश्यू का डेवलपमेंट होता है उसमें भी ये इम्पोर्टेंट होते हैं। और इम्यून सिस्टम द्वारा जब जो बाह्य सेल को ये रिजेक्ट करने का जो बेसिस होता है, ये कार्बोहाइड्रेट के कारण ही होता है। हम इस डायग्राम के माध्यम से Plama Membrane के स्ट्रक्चर को अच्छे से समझ सकते हैं। जो तीन कंपोनेंट है उसमें है एक तो लिपिड्स, तो ये लिपिड की दो लेयर पाई जाती है, एक तो ये और एक ये लेयर। जैसा कि बताया कि प्रत्येक मॉलिक्यूल के दो भाग होते हैं, एक तो हेड और टेल। तो ये हेड वाला जो हिस्सा होता है वो बाहर की ओर होता है और दोनों लेयर के टेल्स एक दूसरे के सम्मुख होते हैं। फिर प्रोटीन की बात करें तो प्रोटीन्स दो प्रकार के होते हैं, एक तो एक्सटर्नल जो बाहर की ओर स्थित होते हैं, या एक्सटर्नल भाग होता है, और कुछ होते हैं जो इंटीग्रल पोर्टल प्रोटीन होते हैं जिनका एक भाग भीतर की ओर होता है और कुछ भाग बाहर की ओर निकला रहता है। कुछ प्रोटीन पूर्णतः बाहर की ओर या यहाँ पर स्थित होते हैं, एक्सट्रिंसिक प्रोटीन की हम बात कर रहे हैं। इसके अलावा कार्बोहाइड्रेट होता है वो ग्लाइकोप्रोटीन और ग्लाइकोलिपिड के रूप में Plama Membrane में पाया जाता है। तो ये बेसिक स्ट्रक्चर है Plama Membrane का। और जो बाकी जो मेम्ब्रेन्स होती है कोशिका में, उनका भी आधारभूत स्ट्रक्चर इसी प्रकार का होता है।